गुड मॉर्निंग, नमस्कार दोस्तों, यूट्यूब चैनल JOB ALERT में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज है दोस्तों 2 अक्टूबर 2020। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की अपनी TOP 10 CURRENT AFFAIRS की क्लास। दोस्तों यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसको दबाकर इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों कल के वीडियो में आपसे क्वेश्चन ऑफ द डे पूछा गया था कि हाल ही में भारत ने किस देश के साथ बौद्धिक संपदा सहयोग पर एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। तो इसका सही जवाब दोस्तों ऑप्शन नंबर बी डेनमार्क। भारत और डेनमार्क ने एक बौद्धिक संपदा सहयोग पर एक समझौते पर हस्ताक्षर हाल ही में किए हैं। भारत और डेनमार्क ने हाल ही में बौद्धिक संपदा अधिकारों आईपीआर के क्षेत्र में सर्वोत्तम प्रथाओं का आदान प्रदान तथा प्रशिक्षण कार्यक्रमों में सहयोग बढ़ाने के लिए एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। एक समझौता शुरू किया इन्होंने। बात करते हैं दोस्तों डेनमार्क की, तो डेनमार्क की राजधानी है वो है कोपेनहेगन और डेनमार्क की जो मुद्रा प्रचलन में हुआ है डेनिश क्रोन और डेनमार्क के प्रधानमंत्री वर्तमान में मेटे फ्रेडरिक्सेन, मेटे फ्रेडरिक्सेन डेनमार्क के प्रधानमंत्री है। पहला क्वेश्चन है दोस्तों आज का अपना, केंद्र सरकार सार्वजनिक स्वास्थ्य देखभाल खर्च को 2025 तक 1.15% से बढ़ाकर कितना प्रतिशत करेगी? 1.15% से बढ़ाकर कितना प्रतिशत करेगी? तो इसका सही जवाब ऑप्शन नंबर बी 2.5%। 1.15% से बढ़ाकर कितना प्रतिशत करने का है? 2.5% तक बढ़ाने का फैसला केंद्र सरकार ने लिया है और यह घोषणा केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन जी ने की है। तो ये दोस्तों ध्यान रखना, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री कौन है अपने? डॉक्टर हर्षवर्धन जी केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना, पेटीएम फर्स्ट गेम्स पीएफजी ने किस पूर्व भारतीय क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? पेटीएम फर्स्ट गेम्स ने दोस्तों जो ब्रांड एम्बेसडर बनाया है वो सचिन तेंदुलकर को बनाया है। ऑप्शन नंबर छह जो है वो इसका सही जवाब है, सचिन तेंदुलकर। वित्तीय प्रौद्योगिकी क्षेत्र की कंपनी पेटीएम की सहयोगी कंपनी पेटीएम फर्स्ट गेम्स ने पूर्व भारतीय क्रिकेटर सचिन तेंदुलकर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय ने प्राचीन भारतीय संस्कृति का अध्ययन करने के लिए कितने सदस्यीय समिति का गठन किया है? तो इसका सही जवाब दोस्तों ऑप्शन नंबर एस सोलह, सोलह सदस्यीय समिति का गठन किया है केंद्रीय संस्कृति मंत्रालय ने प्राचीन भारतीय संस्कृति का अध्ययन करने के लिए। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट, और दोस्तों इसमें अपन को ध्यान ये रखना है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर जाने से पहले अपन डिटेल देखते हैं। केंद्रीय संस्कृति मंत्री और पर्यटन मंत्री प्रहलाद पटेल ने भारतीय संस्कृति की उत्पत्ति और विकास पर एक अध्ययन करने के लिए एक विशेषज्ञ समिति के गठन की घोषणा की है। इस समिति में 16 सदस्य है और इसमें जो भारतीय पुरातत्व सोसाइटी के जो अध्यक्ष है के एन दीक्षित, वो भी इसमें शामिल है।
इसमें भारतीय पुरातत्व सोसाइटी के अध्यक्ष के एन दीक्षित है। तो इस समिति में 16 सदस्य, अध्यक्ष है के एन दीक्षित। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, विश्व ओजोन दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व ओजोन दिवस दोस्तों 16 सितंबर को मनाया जाता है। 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस हर साल मनाया जाता है और इसका जो उद्देश्य है वह है विश्व भर के लोगों के बीच पृथ्वी को सूर्य की हानिकारक अल्ट्रावायलेट किरणों से बचाने तथा हमारे जीवन को संरक्षित रखने वाली ओजोन परत के विषय में जागरूक करना है। और पहली बार दोस्तों 16 सितंबर को विश्व ओजोन दिवस जो है वो उन्नीस सौ पचानवे में मनाया गया। तो दोस्तों ध्यान ही रखना है, विश्व ओजोन दिवस 16 सितंबर को मनाया जाता है। शुरुआत इसकी कब से हुई थी? साल उन्नीस सौ पचानवे से इसकी शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रूस में भारत और किस देश के विदेश मंत्रियों के बीच वास्तविक नियंत्रण रेखा लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर तनाव को कम करने हेतु एक पाँच सूत्रीय योजना पर सहमति व्यक्त की गई है? क्वेश्चन एक बार फिर से देखना दोस्तों, रूस में भारत और किस देश के भारत और किस देश के विदेश मंत्रियों के बीच वास्तविक नियंत्रण रेखा जो है वो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर तनाव की वजह को तनाव हो रखा उसको कम करने के लिए एक पाँच सूत्रीय योजना पर सहमति दोनों देशों ने जताई है। तो भारत और चाइना के बीच में दोस्तों ये विवाद थोड़ा सा तनाव चल रहा है। तो भारत चीन जो है वो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ब चीन। भारत और चीन भारत और चीन के विदेश मंत्रियों के बीच यह वास्तविक नियंत्रण रेखा पर तनाव को कम करने हेतु पाँच सूत्रीय योजना पर सहमति व्यक्त की गई है। अब बात करते हैं दोस्तों चीन की, तो चीन की राजधानी है बीजिंग और राष्ट्रपति है शी जिनपिंग। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों अपना online poker platform nine stacks ने किस क्रिकेटर को अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? Online poker platform nine stacks ने किस क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो ऑप्शन नंबर द जो है वो इसका सही जवाब है सुरेश रैना। सुरेश रैना को नाइन स्टैक्स ने अपना नया ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्वेश्चन नंबर सात, किस देश ने हाल ही में चीन से कपास, बाल संबंधी उत्पादों, कंप्यूटर घटकों और कुछ वस्त्रों सहित आठ चीनी वस्तुओं पर प्रतिबंध लगा दिया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर द अमेरिका। अमेरिका ने दोस्तों चाइना के जो आठ आठ वस्तुएँ हैं उन पर प्रतिबंध हाल ही में लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, निम्न में से किस देश को संयुक्त राष्ट्र महिला स्थिति आयोग का सदस्य चुना गया है? C S W.
संयुक्त राष्ट्र महिला स्थिति आयोग का सदस्य किस देश को चुना गया है? तो ऑप्शन नंबर छः इसका सही जवाब है, भारत को इसका सदस्य चुना गया है। भारत को संयुक्त राष्ट्र आर्थिक और सामाजिक परिषद ने महिला स्थिति आयोग का सदस्य चुना गया है। इस महत्वपूर्ण चुनाव में भारत ने चीन को हराकर आयोग की सदस्यता हासिल की है और 2021 से 2025 तक भारत संयुक्त राष्ट्र महिला स्थिति आयोग का अब नया सदस्य बन गया है और इस संस्था का सदस्य बनने के लिए भारत, अफगानिस्तान और चीन तीन देश जो है वो चुनाव में शामिल थे। तो भारत ने अफगानिस्तान और चीन को पछाड़ते हुए इसकी सदस्यता हासिल की है और 2021 से लेकर 2025 तक भारत इसका सदस्य रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कौन सा देश हाल ही में जिबूती आचार संहिता का पर्यवेक्षक बन गया है? जिबूती आचार संहिता का पर्यवेक्षक बन गया है तो इसका भी जवाब है दोस्तों ऑप्शन नंबर से भारत। भारत हाल ही में जिबूती आचार संहिता का पर्यवेक्षक बन गया है। विदेश मंत्रालय ने हाल ही में बताया है कि 26 अगस्त को हुई जिबूती आचार संहिता जेदा संशोधन की वर्चुअल बैठक के बाद पर्यवेक्षक के तौर पर भारत ने इसमें शामिल होने का फैसला किया है। डीसीओसी जे हिंद महासागर क्षेत्र, अफ्रीका का पूर्वी तट, अदन की खाड़ी, लाल सागर के 18 सदस्य देशों का यह समूह है। 18 सदस्य देशों का यह समूह है। जापान, नॉर्वे, ब्रिटेन, अमेरिका के बाद अब भारत भी पर्यवेक्षक के तौर पर इसमें शामिल हो गया है। लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों आज का अपना अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 10। क्वेश्चन नंबर 10 है दोस्तों अपना उद्योग संवर्धन एवं आंतरिक व्यापार विभाग ने रक्षा क्षेत्र में विदेशी कंपनियों के निवेश को उनचास प्रतिशत से बढ़ाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर ए चौहत्तर प्रतिशत। चौहत्तर प्रतिशत दोस्तों बढ़ाकर कर दिया गया है। डीपीआईआईटी ने कहा कि राष्ट्रीय सुरक्षा को देखते हुए सरकार किसी भी विदेश निवेश की पड़ताल करने और उसे निरस्त करने का अधिकार रखेगी। नए नियम के अनुसार विदेशी कंपनियां बिना अनुमति के चौहत्तर प्रतिशत तक निवेश कर सकेगी और इससे ज़्यादा के लिए सरकार से मंजूरी लेनी होगी। आज का दोस्तों क्वेश्चन ऑफ द डे है, हिमालयन चंद्र टेलीस्कोप के हाल ही में कितने साल पूरे हो गए हैं? हिमालयन चंद्र टेलीस्कोप के हाल ही में कितने साल पूरे हो गए हैं? ये आज का क्वेश्चन ऑफ द डे है, जिसका सही जवाब आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ इसको ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों शेयर कीजिए। और यदि अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो के नीचे जो रेड कलर का बटन है उसको दबाकर इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thanks to watching video, all the best.